हेलो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं देशीगी जो मलाई निकलती है ने दूद के उपर से उसको मैंने जमा कर लिया था 20 दिन की मलाई है उसको मैंने अच्छे से फेट लिया इसको फेटना बहुत जरूरी है हम तब तक फेटेंगे जब तक ये मलाई चिकनी नहीं हो कम से कम तीन बार तो कम से कम धोना है इसका पूरा दूद निकल जाए तब तक इसे हमें धोना है और फेटना बहुत जरूरी है इसको अगर नहीं फेटेंगे न तो ये मखन नहीं बनेगा मलाई में से क्योंकि मखन से ही हमें घी बनाना है इसका मखन फेटने से ही अच्छी यह यहना बहुत अच्छा गी बनता है घर में बजार में बहुत मिलावटी और मार्केट में नकली गी आता है यह घर का देशी गी बहुत अच्छा तयार होता है एक बार और दोएंगे दो बार इसमें दोया था एक बार और मैं धोलूंगी इसको और फिर मैं इसको गैस पे चढ़ा के इसका धी बना लूँगी। यह भी हमारा दुल गया और यह ग्यस पर छड़ा लिया मैंने। और इसको बीची बीच में चलाते हुए हम बनाएंगे। और धीमी आँच पर बनाना है, तेज आज पर नहीं बनाना है घी को नहीं तो में जल जाएगा और यह हमारा गी बनने वाला है और इस गहला मावा होता है इसले पाल पर अबने और ऑपाला हुदा कि यह मावा यह जोह के दमाला है प्रिवाज करें बादेह, gosh, भी नहीं दाल, पाल, जणन को सुछा, भी